नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल, मैं हूं मनीषा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे जीवित्पुत्रिका व्रत के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जीवित्पुत्रिका का व्रत जिसे जीमूत वाहन व्रत के नाम से भी जाना जाता है और इस व्रत को पुत्रवती महिलाएं करती हैं अपने पुत्र की दीर्घ आयु के लिए, उनके उस उज्जवल भविष्य की कामना करते हुए इस व्रत को करती हैं। और जिन माताओं बहनों को संतान नहीं है तो वो भी संतान की कामना से इस व्रत का संकल्प ले सकती हैं और इस व्रत को कर सकती हैं। यह व्रत अश्विनी मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को किया जाता है। वैसे तो ये व्रत तीन दिनों का माना जाता है, सप्तमी, अष्टमी और नवमी तिथि। इन तीनों दिनों में पहले दिन नहाए खाए, दूसरे दिन निर्जला का व्रत और तीसरे दिन खर जिउतिया का पूजा करके फिर दान पुण्य करके व्रत का पारण किया जाता है नवमी तिथि में। तो ये तीन दिनों का व्रत होता है। काफी कठिन व्रत माना जाता है, लेकिन उतना ही लाभकारी होता है और अलग-अलग प्रांतों में अलग-अलग रीति रिवाजों के साथ में ये व्रत किया जाता है। लेकिन सभी में इस व्रत में जो है जो पूजा होती है वो थोड़ा बहुत अंतर होता है, लेकिन इसमें जैसे कि चील और सियारन की गोबर या फिर मिट्टी से प्रतिमाएं बनाई जाती हैं और फिर उनका जो है अक्षत पुष्प वगैरह से पूजन किया जाता है। और पहले दिन जो नहाए खाए होता है उसमें महिलाएं बाल धोकर स्नान करती हैं, फिर सिंदूर लगाती हैं और उसके बाद नोनी का साग और मड़ुआ की रोटी और नेनुआ की सब्जी भी खाते हैं। कहीं कहीं पर मछली भी खाने का रिवाज है दोस्तों बिहार वगैरह में। तो यदि आप माता महालक्ष्मी के व्रत को भी करना चाहते हैं साथ में, तो ध्यान रखें कि मांस का सेवन आप ना करें। मछली मांस की श्रेणी में आती है। वैसे किसी किसी मान्यता के अनुसार मछली शुभ होती है, जैसे बंगालीज में मछली को शुभता की दृष्टि से देखते हैं और कभी किसी भी शुभ कार्य को करने से पहले मछली का पूजन किया जाता है, तो वो एक अलग बात है। लेकिन माता महालक्ष्मी के पूजन में मांस मदिरा का निषेध होता है, तो इसलिए आप इसी मान्यता के अनुसार मछली का सेवन आप ना करें। यदि आप सप्तमी तिथि को नहाए खाए करना चाहती हैं तो नहाए खाए में नेनुआ की सब्जी और नोनी का साग और मड़वा की रोटी जो होती है वो आप खा के व्रत की शुरुआत कर सकते हैं। और अष्टमी तिथि में निर्जला व्रत करें और नवमी के दिन आप जो है पूजा अर्चना करने के बाद, जैसे कि सूर्योदय के बाद पूजा किया जाता है और उसके बाद दान पुण्य करने के बाद व्रत की समापन विधि की जाती है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं, दोनों ही व्रत एक साथ करके इस व्रत का आप लाभ ले सकते हैं।
माता महालक्ष्मी का पूजन अष्टमी तिथि में संध्या के समय किया जाता है, वो भी अश्विनी मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी में ही किया जाता है, जिसे अशोका अष्टमी के नाम से जाना जाता है। तो इस बार वर्ष 2021 में कब करना है, बहुत सारे लोगों के मन में कंफ्यूजन है। तो दोस्तों वो कंफ्यूजन भी हम आपको दूर करेंगे। तो पहले यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। और दोस्तों यदि आप पहली बार आए हैं तो आपको बता दूं कि हमारे चैनल पर ज्योतिषीय सलाह की सुविधा प्राप्त है। यदि आपको चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, वहां से हम आपको व्हाट्सएप नंबर देंगे और मैसेज करके आप अपनी बुकिंग करा के यह सुविधा ले सकते हैं। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों हम बात कर रहे हैं जीवित्पुत्रिका व्रत या फिर जितिया व्रत के नाम से जानते हैं, जीमूतवाहन व्रत के नाम से भी अलग-अलग नामों से इस व्रत को कहा, कहा जाता है। लेकिन जो व्रत की जो विधियां होती हैं, व्रत की जो मान्यता होती है वो एक ही होती है, क्योंकि इसे पुत्रवती स्त्रियां करती हैं अपने पुत्र की दीर्घ आयु के लिए। तो यदि आप पहली बार इस व्रत को करने जा रही हैं तो बिल्कुल इस व्रत की शुरुआत कर सकती हैं। बहुत सारे लोगों के मन में कंफ्यूजन है कि ये व्रत जो है पितृ पक्ष में जो है प्रारंभ है तो हम कैसे करें। तो दोस्तों अश्विनी मास की कृष्ण पक्ष तो पितृ पक्ष में ही आती है, तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। और ये व्रत कब किया जाएगा, इस बार वर्ष 2021 में अष्टमी तिथि कब से हमें प्राप्त हो रही है और कब समाप्त हो रही है, पहले हम यही जानेंगे। तो अष्टमी तिथि की शुरुआत हो रही है दोस्तों 28 सितंबर को शाम को छह बज के सोलह मिनट पर, और अ-, अ-, अष्टमी तिथि समाप्त हो रही है 29 सितंबर को शाम को आठ बज के उनतीस मिनट पर। तो ये अष्टमी तिथि की शुरुआत और समाप्ति है। जैसा कि दोस्तों अष्टमी तिथि, अ, 28 तारीख को प्रारंभ हो रही है संध्या को छह बज के सोलह मिनट से। तो इस दिन रात्रि को चंद्र व्यापनी तिथि रहेगी और, अ, जो है 29 तारीख को सूर्य व्यापनी तिथि है। तो आप सूर्य व्यापनी तिथि से ही व्रत का प्रारंभ करें और रात्रि में जब महालक्ष्मी का पूजन होगा तो आपको चंद्र का दर्शन करने के बाद उन्हें अर्घ देना ना भूलें। बस एक बात का ध्यान रखते हुए आप जीवित्पुत्रिका और ये माता महालक्ष्मी व्रत के समापन विधियां कर सकते हैं और इस व्रत का लाभ भी आपको प्राप्त होगा। जो चंद्रोदय का समय होगा वो रात्रि को दस बज के बयालीस मिनट पे है। यदि आपके प्रांत में जिस प्रकार से सूर्योदय कुछ इधर उधर हो जाता है उसी प्रकार से चंद्र उदय भी अलग-अलग प्रांतों में अलग-अलग जो है समय पर होता है, थोड़ा बहुत हेरफेर हो जाता है।
तो आप अपने प्रांत के हिसाब से चंद्रोदय समय देख लें और उसी हिसाब से इस व्रत को चंद्रोदय पे अर्घ देने के बाद ही ये व्रत हमारा संपूर्ण माना जाता है। और जो बहनें जीवित्पुत्रिका का व्रत नहीं कर रही हैं, वो रात्रि में ही जो है भोग प्रसाद ग्रहण करेंगी। ऐसी इस व्रत की विधियाँ होती हैं। और कई लोगों का दोस्तों प्रश्न होता है कि जो हम जीवित्पुत्रिका का व्रत कर रहे हैं तो रात्रि में तो हम पारण नहीं करेंगे क्योंकि उस दिन आपका निर्जला व्रत रहेगा। दूसरे दिन सूर्योदय के बाद ही आपका व्रत संपूर्ण माना जाएगा। आप अपना प्रसाद रख दें, दूसरे दिन जब आप पारण करने लगेंगे तो इसी आहार को ग्रहण करके, क्योंकि ये बिल्कुल सात्विक होता है, इसमें खीर पूरियों का भोग लगाते हैं, उसी व्रत से हम पारण, उसी चीजों से हम पारण करते हैं, तो ये व्रत में आप खा सकते हैं। दूसरे दिन नवमी तिथि में अपने जो भी जीवित पुत्र का वाहन की पूजा वगैरह होती है वो सब करके आप ये करके अब व्रत लाभ ले सकते हैं। और नवमी तिथि में ही दूसरे दिन आपको ये जो आपने सूप में सारा सामान रखा हुआ है सोलह सोलह की संख्या में, इसे आप दान कर दें। माता महालक्ष्मी के मंदिर में आप करें, जैसे लक्ष्मी नारायण का मंदिर जाना जाता है तो आप वहां पर करें, या फिर आप दुर्गा मंदिर में भी कर सकते हैं यदि लक्ष्मी नारायण का मंदिर नहीं है। अब बहुत सारी बहनों का ये भी प्रश्न है कि हम ये सोलह सोलह की संख्या में नहीं रख पाएंगे, ऐसे में हमें क्या करना है? तो इसके लिए दोस्तों हम एक वीडियो आपके लिए तैयार करने वाले हैं, तो वो वीडियो आप जरूर देखें जिसमें संपूर्ण जानकारी होगी कि यदि आपके सामर्थ्य नहीं है और आपका बहुत मन है इस व्रत को करने का माता महालक्ष्मी का, तो आप कैसे करें और कैसे उसका समापन विधि करें। अब हम जानते हैं कि जो जीवित्पुत्रिका व्रत में हमें पूजन अर्चन कैसे करना होता है और जो समापन विधि होती है वो कैसे करना होता है। तो आप 28 सितंबर को ही नहाए खाए जो आपके घर में आपके रीति रिवाज में परंपरा में है वह करें और इस बात का ध्यान रखें कि मांस मदिरा का सेवन आप बिल्कुल भी ना करें और 29 सितंबर को निर्जला व्रत करें। जो पूजन की विधियां हैं जिसमें एक आप चौकी पर कपड़े बिछाती हैं, साफ शुद्ध कपड़े, और वहां पर मिट्टी या गोबर से चील और सियार की प्रतिमा बनाई जाती है और फिर हल्दी, कुमकुम, अक्षत, पुष्प और शुद्ध गंगा जल से पूजन किया जाता है। और सरगी भी खाने के बहुत जगह प्रथा है, तो अगर आप लक्ष्मी माता का व्रत कर रही हैं तो सरगी ना खाएं, क्योंकि अष्टमी तिथि की प्रारंभ हो जाएगी, आप सरगी ना खाएं। सरगी सुबह सूर्योदय से पहले ही खाने की प्रथा होती है, तो यदि आप महालक्ष्मी का व्रत करना चाहती हैं तो सरगी इसमें आप ना खाएं। सरगी अगर अगर आप चील सियारन के लिए निकालना चाहती हैं तो वो आप कर सकती हैं। उस समय सूर्योदय से पहले आप सरगी निकाल के रख दें, यदि आपके यहाँ रीति रिवाज है तो वो आप पालन करते हुए इस व्रत को करें। और माता महालक्ष्मी और जीवित्पुत्रिका वाहन का व्रत करें और इसका लाभ लें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि हमारी जानकारी आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें। नई वीडियोस के लिए मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें। जय माता दी।
स्वाहा। शुरू करो।